जितना मैं बस एक बात कहूँगा आखिरी में, 10 मार्च को जुल्म भी खत्म होगा, जालिम भी तख्त से हटेगा।
अच्छा भाई अब्दुल्ला भाई, अब्दुल्ला भाई, अल्लाह हाफिज। अरे अब्दुल्ला भाई, अब्दुल्ला भाई, गुप्ता जी कहाँ बैठे सबने?
नहीं डाली जा रही, जो बची हो उनकी जमानत होने में।
थोड़ा पीछे करो भैया, थोड़ा कैमरा पीछे
भाई मेरे परिवार को इंसाफ देगा, आज तक दिया है, आगे भी देगा।
हेलो, 23 महीने बाद आज
जेल के ताले टूट गए, जेल के ताले टूट गए।
समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता azam khan के बेटे abdullah azam khan को सभी मामलों में जमानत मिल गई। वो सीतापुर जेल से बाहर आ गए। abdullah azam khan पिछले 23 महीनों से सीतापुर जिला कारागार में बंद थे। उन्हें कुल 43 मामलों में जमानत मिली है। जेल से रिहाई के बाद भारी भीड़ के साथ उनका काफिला रामपुर के लिए रवाना हो गया। हालांकि अभी azam khan jail से बाहर नहीं आए हैं। abdullah azam khan 2017 में समाजवादी पार्टी के टिकट पर रामपुर की स्वार विधानसभा सीट से चुनाव लड़े थे और जीतकर विधायक भी बने थे। लेकिन कांग्रेस प्रत्याशी नवाब मलिक काजिम अली और वेद मियां ने abdullah azam की उम्र को लेकर शिकायत दर्ज कराई थी, जिसके बाद इलाहाबाद हाईकोर्ट ने abdullah azam को निर्वाचन रद्द कर दिया था। अब देखना ये होगा कि जेल से आने के बाद abdullah azam khan यूपी चुनाव में हिस्सा लेते हैं या नहीं। कहा जा रहा है कि abdullah azam khan jail से बाहर आने के बाद समाजवादी पार्टी के लिए चुनाव प्रचार भी करेंगे और खुद भी विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। वहीं खबर यह भी है कि रामपुर शहर सीट से azam khan खुद विधानसभा चुनाव लड़ सकते हैं। रामपुर विधानसभा सीट से साल 2017 में azam khan 9वीं बार विधानसभा चुनाव जीतने में सफल रहे। azam khan ने अपने निकटतम शिव बहादुर सक्सेना को शिकस्त दी थी। बीजेपी की लहर में भी आजम की जीत का अंतर 46,000 से अधिक वोटों का था। लोकसभा के लिए निर्वाचित होने के बाद azam khan के इस्तीफे की रिक्त हुई सीट पर उपचुनाव में उनकी पत्नी तंजीम फातिमा विधायक बनी। महज एक बार azam khan को रामपुर में सियासी मात खानी पड़ी थी। इसके अलावा उनके सामने कोई चुनौती नहीं दे सकता। ब्यूरो रिपोर्ट, ABN Samachar.
जितना मैं बस एक बात कहूँगा आखिरी में, 10 मार्च को जुल्म भी खत्म होगा, जालिम भी तख्त से हटेगा।
अच्छा भाई अब्दुल्ला भाई, अब्दुल्ला भाई, अल्लाह हाफिज। अरे अब्दुल्ला भाई, अब्दुल्ला भाई, गुप्ता जी कहाँ बैठे सबने?
नहीं डाली जा रही, जो बची हो उनकी जमानत होने में।
थोड़ा पीछे करो भैया, थोड़ा कैमरा पीछे।
भाई मेरे परिवार को इंसाफ देगा, आज तक दिया है, आगे भी देगा।
हेलो, 23 महीने बाद आज
जेल के ताले टूट गए, जेल के ताले टूट गए।